कि हमारी एक दूसरी एफ है कि गरव कि आपको जानकर रहा नहीं होगी जब मैं एक दिन अपसरों के दाथ बैटा था तो ध्यान में आया अठारा हजार गाओं 18000 बिलेजी ऐसे निकले कि जहां आजहादे के सतर साल होने आए विजली का खंभा भी नहीं पहुचा है विजली का ताब नहीं पहुचा है विजली का लट्टू तो देखा ही नहीं उसे उसे मालूम नहीं बिजली क्या होती है आप कल्परा कर सकते हैं कि अठारवी शताब्दी में जो जिंद्ध की जी रहा है 21 वी सताब्दी में आज अगर कोई बिजली के बिना गुजादा करता है तो अठारवी सताब्दी से बुरी नहीं है तो क्या है मैंने अपसरों को पूछा मैंने बताओ यह ठारा का हजार गाओं रह गए क्यों रह गए किसके कान रह गए यह मुझे तू तू में में टाइम बरबाद नहीं करना है मुझे बताओ हम कब तक करेंगे तो हमारे अपसरों मुझे कहा कि साब छे-साथ साल लगेगा छे-साथ साल मैंने का क्यों कम समय हो सकता है कि नहीं हो सकता है तो वो जबाब नहीं दे रहे थे मैंने लाल किले पर थे एक दिन गोशना कर दी कि हम एक हजार दिन में अठारा हजार गाओं में बिजली पहुँचा देंगे लोग मुझे पर शक करने लगे कि जो काम सतर साल में नहीं हुआ है यह हजार दिन में कैसे करेगा और बात सही है जो काम सतर साल में बाकी रहा हो उसको यह मुझे कहता है मैं हजार दिन में करूंगा तो मटलब क्या है लेकिन अगर आप घर्व नाम के अप पर जाओगे या किस गाओमे कंबा पोहँचा इस गाओमे तार पोहँचा। किस गाओमें बिजली का करन चालू हो गयां देली अपर मिलता एभी तो 400 दिन के आस पाट टाइम हुआ है साथ प्लेशिल गाओमें बिजली का काम हो गया जब हजार दी होंगे उसके पहले ये पुरा हुए है कि मेरा पुरा विजवात है